एक, दो, तीन, चार या पांच गोले नहीं, दो सौ गोले। दक्षिण कोरिया में सारी रात सायरन बजता रहा। उत्तर कोरिया ने दक्षिण कोरिया की सीमा के पास दो सौ गोले बरसाए हैं। इस हमले के बाद दक्षिण कोरिया और उत्तर कोरिया के बीच तनाव चरम पर है। जानी दुश्मन ये दोनों देश युद्ध की आग में जलने लगे तो बहुत ताज्जुब की बात नहीं होगी। वर्षों से किम जोंग उन आंखों में सपना बुनते और उत्तर कोरिया की फैक्ट्रियों को हथियारों से भरते, दक्षिण कोरिया के खिलाफ युद्ध लड़ने की इच्छा में जिए जा रहे हैं। उत्तर कोरिया के तानाशाह किम जोंग उन ने बहुत चालाकी के साथ दक्षिण कोरिया के खिलाफ हमला बोल दिया।
북한군은 오늘 공구 시경부터 열한 시경까지 백령도 북방 장산곶 일대와 연평도 북방 등산곶 일대에서 이백여 발 이상의 사격을 실시하였습니다. 이로 인한 우리 국민과 군의 피해는 없으며 탄착 지점은 엔엘엘 북방 일대입니다.
उत्तर कोरिया के गोलों की आवाज से सहमे दक्षिण कोरिया ने बदला लेने की धमकी दी है। दक्षिण कोरिया में इस वक्त किम जोंग उन के खिलाफ अटैक की कैसी तैयारी चल रही है, यह देखने से पहले यह देखना जरूरी है कि इन दो सौ गोलों से हुए हमले की डिटेल क्या है, जिसने कोरियाई प्रायद्वीप को युद्ध के मुहाने पर लाकर खड़ा कर दिया है। दक्षिण कोरिया रक्षा मंत्रालय के मुताबिक उत्तर कोरियाई सेना ने सुबह लगभग नौ बजे से ग्यारह बजे तक बैंगनी ओंग द्वीप के उत्तरी भाग में जांगसन गोट और योएन पयोंग के उत्तरी क्षेत्रों में दो सौ से अधिक राउंड गोलीबारी की। किम जोंग उन के इस हमले वाला एक भी राउंड दक्षिण कोरिया की सरहद के भीतर नहीं आया, लेकिन दक्षिण कोरिया ने येओन पयोंग के करीब दो हज़ार स्थानीय लोगों से इलाका खाली करा लिया है। दक्षिण कोरिया पर यह हमला उत्तर कोरिया ने पहली बार नहीं किया है, लेकिन अब की बार जिस कारण से किम जोंग उन ने दक्षिण कोरिया पर हमला किया है वो पहले के हमले के कारणों से अलग है। इसकी डिटेल आपको आगे दिखाएंगे।
दक्षिण कोरिया का ये ओन प्योंग द्वीप पीले सागर में है। ये इंचियोन से लगभग अस्सी किलोमीटर पश्चिम में और उत्तर कोरिया के वांगे प्रांत के समुद्र तट से बारह किलोमीटर दक्षिण में स्थित है। उत्तर कोरिया ने जानबूझकर इस इलाके को हमले के लिए चुना है। उत्तर कोरिया ने दलील दी है कि अपनी रक्षा क्षमता मजबूत करने के लिए तोप से गोले दागने का अभ्यास किया। सरकारी मीडिया ने कहा कि यह कदम नए हथियारों की जांच के तहत उठाया गया है। america और दक्षिण कोरिया पर प्योंगयांग अपने खिलाफ अपनाई जा रही दुश्मन की नीति त्यागने का दबाव बनाए हुए है। उत्तर कोरिया के तानाशाह kim jong un का पिछले हफ्ते का वो बयान याद कीजिए जिसमें कहा गया था कि वो दक्षिण कोरिया और उसके सहयोगी america के खिलाफ युद्ध के लिए तैयार हैं। उत्तर कोरिया जितना उछल रहा था उतनी ताकत असल में उसके पास है ही नहीं। जब बात america और दक्षिण कोरिया के गठजोड़ की हो रही हो, सवाल है फिर kim jong un ने दक्षिण कोरिया के खिलाफ इतने गोले क्यों दाग दिए? दौड़ते टैंकों और छूटती गोलियों का यह मंजर दक्षिण कोरिया का है। अमेरिकी फौज और दक्षिण कोरिया की फौज युद्धाभ्यास में जुटी है। यह युद्धाभ्यास किसके खिलाफ अपनी तलवार पर सान चढ़ाना है, पूरी दुनिया को पता है। kim jong un दोनों देशों के इस युद्धाभ्यास से बौखला गए हैं। रूस को हथियार सप्लाई के बाद putin का साथ मिलने की उम्मीद में युद्ध लड़ने को kim jong आतुर हैं। सवाल है कि रूस यूक्रेन युद्ध, israel युद्ध के बाद अब क्या? उत्तर कोरिया दक्षिण कोरिया युद्ध में कूद रहे हैं। kim jong un का लक्ष्य बिल्कुल क्लियर रहा है। kim jong un वो नेता हैं जो देश के गोदामों में गेहूं नहीं हथियार भरना चाहते हैं। देश भूखा मरे तो कोई गम नहीं, दुनिया को अपनी औकात दिखाते दिखाते उत्तर कोरिया की अर्थव्यवस्था रसातल की ओर जा रही है। लेकिन बम, तोप और गोलों को बनाने में कोई कमी नहीं आ रही है। kim jong un के हमले के बाद दक्षिण कोरिया ने क्या एक्शन लिया है, इसे विस्तार से आगे दिखाएंगे। दक्षिण कोरिया की सेना के ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ्स ने कहा है कि बफर जोन में बमबारी कर उत्तर कोरिया ने दोनों देशों के बीच दो हज़ार अठारह में किए गए समझौते का उल्लंघन किया है। दक्षिण कोरिया ने उत्तर कोरिया के इस अभ्यास को उकसाने वाला बताया। हाल ही में south korea और उत्तर कोरिया के बीच तनाव को कम करने के लिए समझौते हुए थे, लेकिन अब दो सौ गोले दागने के बाद जाहिर है यह समझौता खत्म हो चुका है। दिसंबर दो हज़ार बाईस में भी उत्तर कोरिया ने दक्षिण कोरियाई सीमा से सटे समंदर में बम बरसाए थे। वर्ष दो हज़ार दस में भी kim jong un ने योनप्योंग द्वीप पर हमला किया था, जिसमें चार लोग मारे गए थे।
उत्तर कोरिया के किम जोंग उन की आंखों में दक्षिण कोरिया और america की दोस्ती कांटे की तरह चुभती है। किम जोंग उन के रास्ते में यही दोनों देश सबसे बड़ी दीवार भी हैं। कहा जाता है कि उत्तर कोरिया ने जितनी मिसाइलों की टेस्टिंग की है उनमें से अस्सी फीसदी मिसाइलों का मुंह america की ओर है। उत्तर कोरिया के मिसाइल कार्यक्रम का पहला ध्येय ही है america के हर शहर को अपनी इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइलों की रेंज में लाना। नए साल के मौके पर भी किम जोंग उन ने अपनी सेना को निर्देश दिया है कि अगर america और दक्षिण कोरिया टकराव का रास्ता चुनते हैं तो उन्हें झटके से और बिना किसी हिचकिचाहट के साथ नष्ट कर देना चाहिए। ये दोनों देश कोरियाई प्रायद्वीप में संघर्ष को भड़काना चाहते हैं, लेकिन इसके अंजाम से बेखबर है। किम जोंग उन ने पिछले दो सालों में परमाणु हमला करने में सक्षम दर्जनों बैलिस्टिक मिसाइलों का परीक्षण किया है। इनमें से कुछ मिसाइलें तो america तक मार कर सकती हैं। इन मिसाइलों की ताकत को लेकर कई एक्सपर्ट भी चिंता जता चुके हैं।
स्पष्ट तौर पर नहीं, लेकिन कहा जाता है कि उत्तर कोरिया परमाणु हथियार सक्षम देश है। अगर सच में ऐसा है तो ये बात पूरी दुनिया के लिए चिंता का सबब है। लेकिन यहां ये समझना बहुत जरूरी है कि उत्तर कोरिया क्यों पड़ा है अपने पड़ोसी दक्षिण कोरिया को नेस्तनाबूद करने के पीछे। पूरी कहानी की शुरुआत होती है उन्नीस सौ तिरपन से। उन्नीस सौ तिरपन में दरअसल दोनों कोरियाई देशों के बीच युद्ध खत्म जरूर हो गया, लेकिन उत्तर कोरिया ये कभी भुला नहीं सका कि युद्ध में आखिर क्या हुआ था। उन्नीस सौ अड़सठ में उन्नीस सौ अड़सठ में उत्तर कोरिया ने दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति की हत्या की नाकाम कोशिश की थी और उन्नीस सौ तिरासी में म्यांमार में एक धमाके का मामला सामने आया। इसमें सत्रह दक्षिण कोरियाई नागरिक मारे गए थे। इस धमाके के तार उत्तर कोरिया से जोड़े गए। वैसे ये बहुत क्लियर समझ लेने की जरूरत है कि दोनों देशों ने तकनीकी तौर पर उन्नीस सौ तिरपन में युद्ध खत्म होने के बाद शांति समझौते पर हस्ताक्षर नहीं किए हैं। इसका मतलब यह है कि दोनों अब भी युद्ध की स्थिति में बने हुए हैं।
उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया की लड़ाई का अंत किम जोंग उन के रहते होते नहीं दिखता। दक्षिण कोरिया के सामने ये बात शीशे की तरह साफ है। अब सवाल है तो दक्षिण कोरिया के पास खुद को सुरक्षित रखने के लिए america जैसी शक्ति से मिले रहने के अलावा कोई विकल्प नहीं बचता।
ये बात सोलह आने सच है कि दक्षिण कोरिया के पास जब तक america वाला विकल्प बचा रहता है, किम जोंग उन हमले तो करेंगे, लेकिन बेहद सचेत होकर, क्योंकि दक्षिण कोरिया में america के अट्ठाईस हज़ार पांच सौ सैनिक कोरिया युद्ध के बाद से हमेशा तैनात रहते हैं। अट्ठाईस हज़ार पांच सौ इनकी संख्या है और अमेरिकी दक्षिण कोरिया को एशिया में सबसे खास सहयोगी मानता है। उत्तर कोरिया और चीन के बीच उन्नीस सौ इकसठ में एक संधि हुई जिसमें कहा गया कि अगर चीन और उत्तर कोरिया में किसी भी देश पर हमला होता है तो दोनों देश तुरंत एक दूसरे का सहयोग करेंगे। और इधर रूस भी पर्दे के पीछे से हमेशा उत्तर कोरिया को सहयोग करता रहता है।
यह भी कहा जा रहा है कि उत्तर कोरिया पर लगाए गए आर्थिक प्रतिबंधों के बाद रूस और चीन दोनों से अहम मदद आपूर्ति के तौर पर मिल रही है। बदले में उत्तर कोरिया रूस को हथियार सप्लाई कर रहा है। यहां बहुत बड़ा कूटनीतिक खेला आपको समझना होगा। दुनिया के देशों की दो नई खेमेबंदी आप देखेंगे तो यह क्लियर हो जाएगा कि युद्ध के असली खिलाड़ी असल में america और रूस हैं। america यूक्रेन के साथ है तो रूस यहां उसके खिलाफ खड़ा है। america israel के साथ है तो रूस ईरान के साथ दिख रहा है। america दक्षिण कोरिया के साथ है तो रूस उत्तर कोरिया का समर्थन करता दिख रहा है। america ताइवान के साथ है तो रूस जाहिर तौर पर चीन के साथ है। मतलब दुनिया एक और युद्ध के दरवाजे पर दस्तक दे रही है और यह युद्ध भी एशिया में ही होगा।